Hello friends, welcome back to my YouTube channel Technical Tricks. मैं हूं असित कुमार। आज हम लोग लेकर के आए हैं लेक्चर 12 MPEG के बारे में। और एक चीज़ और आपको बोल दें कि इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, इसकी बिल्कुल मत करिएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग लेक्चर है। और MPEG के बारे में हम लोग पढ़ेंगे कि MPEG होता क्या है और इसके कितने टाइप्स होते हैं, कब कब इसकी इसकी क्या हिस्ट्री है और क्या क्या इसके फीचर्स हैं, हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे। तो MPEG क्या होता है? M P E G, MPEG होता है Moving Pictures Expert Group. तो MPEG के बारे में कुछ थोड़ा बहुत बेसिक्स पहले देख लेते हैं। MPEG है क्या? It is a standard method, it is a standard method for transmitting digital video and audio. Video और ऑडियो को जो हम ट्रांसमिट करेंगे वो भी digitally in a compressed format. जो कंप्रेस्ड फॉर्मेट में हम लोग उसको ट्रांसमिट करेंगे using less bandwidth than analogue method, right. तो it is a standard method for transmitting digital video and audio in a compressed format using less bandwidth than analogue method. तो ये है आपका MPEG होता है। इसकी क्या हिस्ट्री है, इसके पीछे हिस्ट्री क्या है उसको हम लोग समझ लेते हैं। तो MPEG की क्या हिस्ट्री है? MPEG वॉज इस्टेब्लिश्ड, जो MPEG है वो कब इस्टेब्लिश हुआ था? MPEG was establish in 1988, right. तो पहले जो होता था वो हम कोई भी चीज़ एनालॉग मेथड में यूज करते थे। अब जो है हमें डिजिटल टेक्नोलॉजी, डिजिटल प्लेटफॉर्म पर, जैसा हमने पहले भी बताया था कि जितनी भी चीज़ें हैं आजकल डिजिटल में ही सारे कुछ होते हैं। तो डिजिटल प्लेटफॉर्म में ऑडियो और वीडियो को किस तरीके से हम यूज करते हैं ट्रांसमिशन में या स्टोरेज डेटा कोई है उसको करने के लिए, तो उसमें ये डिवाइस, ये जो टेक्नोलॉजी है MPEG, वो यूज होती है। तो वो MPEG जो है वो इस्टेब्लिश हुआ था 1988 में to develop audio and video file format. Video और ऑडियो फाइल फॉर्मेट को डेवलप करने के लिए वो MPEG जो है 1988 में डेवलप किया गया था। This group means MPEG group जो है, ये MPEG group is formed by International Organization for Standardization, ISO के द्वारा जो है ये फॉर्म किया गया था, and International Electrotechnical Commission IEC, ये इन लोगों के द्वारा जो ISO और IEC के द्वारा ये डेवलप किया गया था, फॉर्म किया गया था। It has released various version of file standards, means इसके कई सारे जो है वर्जन्स आए हैं बाद में। जब MPEG को डेवलप किया गया तो उसके कई सारे फाइल फॉर्मेट्स आए हैं, जो स्टैंडर्ड्स आए हैं वो कौन कौन से हैं, जैसे MPEG-1 आया, फिर उसके बाद सेकेंड वर्जन MPEG-2 आया, फिर MPEG 3, MPEG-4, MPEG 7 और MPEG 21।
तो ये इसका जो है बेसिक हिस्ट्री है। और इसमें डिटेल में समझ लेते हैं कि MPEG, अ, 1, 2, 3, 4 और 7, 21 ये कब आए और इनके क्या-क्या यूजेस हैं, किस तरीके से हम डिजिटल जो ट्रांसमिशन है या स्टोरेज है उसमें किस तरीके से MPEG का रोल है उसको हम और अच्छे तरीके से समझते हैं। आगे बढ़ने से पहले हम लोग पहले ये जान लेते हैं कि वाई कंप्रेस, हम लोग कंप्रेस क्यों करते हैं वीडियो को या स्टोरेज को, जो भी हम ट्रांसमिशन करते हैं या रिसीव करते हैं उसमें जो वीडियो होता है वो उसको कंप्रेस क्यों करते हैं। तो उसमें सिंपल सा एक रीज़न है कि if any studio quality movie, अगर हम कोई एक मूवी है वो स्टूडियो क्वालिटी में है और movie file released without compression, then it will take number of DVDs to store movie. अगर हम किसी भी मूवी को अगर एक डीवीडी में स्टोर कर रहे हैं विदाउट कंप्रेशन के और वो स्टूडियो क्वालिटी फॉर्मेट में है, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा कि बहुत सारे डीवीडी, डीवीडीज़ को यूज करना पड़ेगा उस मूवी को, आ, स्टोर करने के लिए। अगर हम उस वीडियो को या उस फाइल को हम कंप्रेस नहीं करते हैं और अगर हम अगर कंप्रेस कर देते हैं तो हमारा क्या होगा, if it, it, if it will, uh, compressed in MPEG format then the same movie can be stored in a single DVD. अगर हम कि-, उसी चीज़ को अगर हम कंप्रेस कर देंगे MPEG फॉर्मेट में तो हमारा जो सेम मूवी है, जो इतनी बड़ी मूवी थी, वो क्या होगा, वो कंप्रेस होकर के किसी एक सिंगल डीवीडी में हमारा स्टोरेज हो जाता है उसका। तो इसीलिए जो है हम कंप्रेस करते हैं उस वीडियो को यानी MPEG फॉर्मेट में, तो इसलिए हमें ज़रूरत पड़ती है इस MPEG फॉर्मेट की। तो ओवरव्यू हम लोग समझ लेते हैं कि ओवरव्यू ऑफ MPEG फॉर्मेट वो क्या-क्या चीज़ें होती हैं। MPEG कब आया, 1988 में हमने उसको डेवलप किया और फिर उसमें कौन-कौन से वर्जन्स हैं वो है, जैसे MPEG-1 वर्जन है, ये 1992 में इसको डेवलप किया गया। It was developed for coding of video and audio for storage media like C D ROM, V C D, M P three. तो जो ऑडियो वीडियो है उसको स्टोरेज मीडिया मीन्स किसी भी ब-, मूवी को या किसी भी फाइल को अगर हमें स्टोर करना है तो MPEG-1 जो है 1992 में डेवलप किया गया। और उसमें जैसे हमारा सी डी रोम है जो पहले यूज होता था, आपका वी सी डी है, एम पी थ्री है, तो एम पी थ्री क्या है, ये आपका ऑडियो फॉर्मेट है, राइट। इसी तरीके से हमारा MPEG-2 जो है 1994 में डेवलप हुआ। वो किस लिए हुआ, the coding of video and audio for transport and storage like digital television. जो डिजिटल टेलीविज़न हमारा आया तो उसमें जो है हम लोग MPEG-2 पर जो है 1994 में इसको हमने स्टार्ट किया। और जितने भी डीवीडीज़ थी वो हमने उसमें स्टोरेज जो करते थे किसी भी मूवी और फाइल्स को, तो वो सारी चीज़ें इसमें हम स्टोर करते थे आपका MPEG फॉर्मेट में। और वो कैसे होता था, आपका वर्जन 2 जो 1994 में वर्जन 2 आया उस फॉर्मेट में, और इसमें जो ऑडियो के लिए हम यूज करते हैं वो एम पी फोर होता है। तो ये दोनों चीज़ें हो गई, आपका MPEG-1 92 में डेवलप हुआ और MPEG-2 जो है आपका 94 में हुआ। इसी तरीके से हम और भी जो वर्जन्स हैं उसके बारे में थोड़ा समझ लेते हैं। नेक्स्ट है आपका MPEG-4। तो MPEG-4 आया था आपका वर्जन 1 जो है 1999 में डेवलप किया गया। फिर उसके बाद इसका वर्जन 2 आया 2000, फिर वर्जन 3 आया 2001 में। तो MPEG-4, अ, किस लिए डेवलप हुआ? It was developed for multimedia applications के लिए and for web and mobile and broadcasting applications के लिए MPEG-4 जो है, अ, इसके लिए डेवलप किया गया। नेक्स्ट कम्स MPEG-7, ये जो है 2001 में डेवलप किया गया। Developed for multimedia content description for audio and video, media searching and filtering के लिए यूज होता है MPEG-7 उसमें। और फिर आता है आपका MPEG-21 2001 में, ये भी जो है डेवलप किया गया for multimedia framework for integration of multimedia technology. तो ये सारा जो है आपका MPEG-1, MPEG-2, MPEG-4, MPEG-7 और MPEG-21, ये इसका जो है डिस्क्रिप्शन था कि किस तरीके से कब डेवलप हुआ। और कुछ इसके आगे और थोड़ा बहुत कुछ जान लेते हैं इसके बारे में। तो इसकी जो समरी है कुछ इस तरीके से है, MPEG-4 standard uses. MPEG-1 आपका MPEG-1 है, MPEG-2 है और MPEG-4 है। तो ये it is use, uh, for decoding of audio and video content, right? And for MPEG-7, uh, it is used to provide metadata and describes multimedia content. For MPEG-21, it is used to provide framework for all production, creation and delivery of content, right? तो इसके आगे कुछ और देख लेते हैं। तो जो MPEG स्टैंडर्ड होता है उसका जो पिक्चर का जो स्ट्रक्चर होता है वो कुछ इस तरीके से होता है। समझिए एक हमारा कोई, आ, वीडियो सीक्वेंस है किसी भी उसमें, तो ये वीडियो सीक्वेंस जो है कुछ इस तरीके से है। और इसमें क्या होता है, जैसे ये क्या है, ये ग्रुप ऑफ पिक्चर है, राइट, ये ग्रुप ऑफ पिक्चर्स हैं। और इस जो ग्रुप ऑफ पिक्चर्स में अगर एक सिंगल इसको लिया जाए तो ये हमारा क्या है, एक पिक्चर है। ये सारे पिक्चर्स हैं, ये ग्रुप है पिक्चर्स का, ये वीडियो सीक्वेंस है। और उसके अंदर क्या होता है, जो पिक्चर हमारा होता है ग्रुप ऑफ पिक्चर्स में जो पिक्चर है उसका ये ब्लॉक है, समझ लो कि ये हमारा एक ब्लॉक है। और उसके अंदर क्या होते हैं, जो स्लाइसेस होते हैं, जो पिक्चर्स के अंदर कुछ स्लाइसेस होते हैं, उस स्लाइस के अंदर हमारे माइक्रो ब्लॉक्स होते हैं, जो कि इस तरीके से जो हमने रिप्रेजेंट किया है। और इस जो माइक्रो ब्लॉक है उस ब्लॉक के अंदर जो है हमारा ये इस तरीके का एक पर्टिकुलर ब्लॉक होता है और ये ब्लॉक जो है वो एट बाई एट जो पिक्सल्स का होता है, हमारा ये फ्रेम है। ये ब्लॉक जो है एट बाई एट पिक्सल्स का होता है। तो कुछ हम इस तरीके से समझ सकते हैं कि जो MPEG स्टैंडर्ड है उसमें जो पिक्चर का स्ट्रक्चर है वो हमारा इस तरीके से है। हमारा वीडियो सीक्वेंस होता है, उसके अंदर ग्रुप ऑफ पिक्चर्स होते हैं और पिक्चर के अंदर हमारे स्लाइसेस होते हैं। उस स्लाइस के अंदर माइक्रो ब्लॉक होता है, माइक्रो ब्लॉक के अंदर वो ब्लॉक्स होते हैं जिसे हम पिक्सल्स में डिफाइन करते हैं, राइट। तो ये आपका MPEG स्टैंडर्ड में स्ट्रक्चर ऑफ पिक्चर्स हो गया। अब इसके बाद हम लोग समझते हैं कि MPEG-2, MPEG-4 क्या है, उसमें क्या डिफरेंसेस होते हैं, वो सारी चीज़ें हम लोग समझते हैं। आपका MPEG स्टैंडर्ड्स हैं उसमें मेन हमारा क्या है, MPEG-2 और MPEG-4। तो हम इसमें इस टॉपिक में ज़्यादातर हम जो फोकस करेंगे वो MPEG-2 और MPEG-4 के बारे में फोकस करेंगे। तो पहले हम लोग समझते हैं कि what is MPEG-2, MPEG-2 क्या होता है। तो Moving Picture Expert Group जो है उसका वर्जन 2 जो है MPEG-2 कहलाता है। तो MPEG-2 is an improved version of MPEG-1, right. तो MPEG-2 में क्या-क्या चीज़ें होती हैं, कुछ पॉइंट्स हैं, हम लोग इसको समझ लेते हैं। MPEG-2 uses lossy compression technique to reduce video and audio files. तो वीडियो और ऑडियो फाइल्स को कंप्रेस करने के लिए ये लॉसी कंप्रेशन टेक्निक्स यूज होती हैं। तो जो कंप्रेशन टेक्निक्स होती हैं वो दो तरीके की होती है, एक होता है लॉसी और दूसरा होता है लॉसलेस। लॉसी मीन्स जिसमें लॉस होता है, राइट, जिसमें लॉस होता है उसे हम लॉसी कंप्रेशन टेक्निक बोलते हैं। और दूसरा होता है आपका लॉसलेस होता है। लॉसलेस में जो विदाउट लॉस जो है कंप्रेशन होता है उसको हम लॉसलेस कंप्रेशन टेक्निक बोलते हैं। तो MPEG-2 uses lossy compression techniques to reduce video and audio files. Second one is MPEG-2, जो एच पॉइंट टू सिक्स फोर के नाम से भी जाना जाता है। MPEG-2 supports bitrate ranges from 2 to 30 Mbps, right. और तीसरा है MPEG-2 compression works for both progressive and interlaced videos. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। MPEG-2 जो है, जो उसका कंप्रेशन होता है वो दोनों जो प्रोग्रेसिव और इंटरलेस स्कैनिंग जो होती है हमारा वीडियो में, वो दोनों के लिए यूज होता है, यानी पी और आई फॉर्मेट दोनों जो है इसमें यूज होता है। इसके यूजेस कहाँ कहाँ होते हैं MPEG-2 के? MPEG-2 is preferred video coding standard for DVD, SDTV, HDTV broadcast over satellite, terrestrial and cable TV network में यूज होता है। और दूसरा है आपका जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, MPEG-2 used in live streaming over broadband internet. तो ये लाइव स्ट्रीमिंग के लिए भी यूज होता है। तो MPEG-2 H point two six four के नाम से भी जाना जाता है। तो इसके ये कुछ पॉइंट्स हैं। इसी तरीके से आगे हम इसके बारे में और डिटेल में समझते हैं कि MPEG-2 में और क्या-क्या चीज़ें होती हैं, right. Now comes what is MPEG-4। MPEG-4 क्या होता है? It is one of the latest audio video MPEG format. ये जो है एक लेटेस्ट इस समय जो यूज हो रहा है वो MPEG-4, अ, लेटेस्ट फॉर्मेट है। It is compresses video to a smaller size, use for playback online and portable devices like mobile, laptop, iPad etcetera. तो ये क्या करता है, वीडियो को बहुत ही वेरी स्मॉलर साइज में कंप्रेस करता है, जो कि ऑनलाइन और पोर्टेबल डिवाइसेस के लिए यूज होता है। It is a lossless compression, right. वो क्या था, MPEG-2 में लॉसी कंप्रेशन टेक्निक थी, ये लॉसलेस कंप्रेशन टेक्निक्स है जिसमें आपका लॉसेस बहुत कम होता है। With high compression, lower bandwidth to provide superior video quality. तो ये सारी चीज़ें इसमें MPEG-4 में आती हैं कि it is one of the latest video audio MPEG format है। दूसरा जो है इसका जो कंप्रेशन है वो बहुत ही ज़्यादा होता है, बहुत ही स्मॉल साइजेस होते हैं किसी भी फाइल या, आ, वीडियो फॉर्मेट वीडियो का। और ये ऑनलाइन और, आ, गेमिंग के लिए या ऑनलाइन जो भी स्ट्रीमिंग होती है उसके लिए यूज होता है, लाइक मोबाइल, लैपटॉप, आईपैड, ये पोर्टेबल डिवाइसेस जो यूज होती हैं उसके लिए। और it is a lossless compression technique with high compression, lower bandwidth to provide superior quality, उसके लिए यूज होता है। तो हम लोग जो MPEG-2 और MPEG-4 अभी तक देखा, उसका हम लोग जो डिफरेंसेस हैं, बेसिक डिफरेंसेस, अ, क्या हैं वो समझ लेते हैं एक बार। तो MPEG-2 और MPEG-4 के बारे में हमने देख लिया। अब MPEG-2 और MPEG-4 जो उसका क्या-क्या डिफरेंसेस हैं और दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है, मेजर डिफरेंसेस हैं, उसको हम लोग, अ, समझते हैं कि कैसे, अ, ये क्या किस किस बिहाफ पे दोनों डिफरेंट हैं। तो MPEG-2 versus MPEG-4, MPEG-2 gives better video quality and have larger file size compared to MPEG-4, right. तो पहला पॉइंट ये है कि MPEG-2 जो है वो बेटर क्वालिटी देता है in comparison to, MPEG-4? इसमें क्या होता है कि जो इसकी फ़ाइल होती है, जो कंप्रेस फाइल होती है वो बड़ी होती है और MPEG-4 में बहुत ही ज़्यादा कंप्रेशन होता है और इसकी video quality in comparison to MPEG-4 ज़्यादा अच्छी होती है। क्यों? क्योंकि इसका जब कंप्रेशन बहुत ही मतलब ज़्यादा अगर हम आप किसी भी फाइल को कंप्रेस कर देंगे तो उसका क्या होगा, वीडियो क्वालिटी पर इफेक्ट पड़ेगा। लेकिन अगर हम किसी भी वीडियो फाइल को आ, आप कम कंप्रेस करेंगे तो उसका जो है फाइल साइज़ वो ज़्यादा होगा, जिसकी वजह से हमारा वीडियो क्वालिटी जो है अच्छी होगी। तो इसलिए जो है MPEG-2 gives better video quality and have larger file in comparison to MPEG-4. The second point is MPEG-4 has higher compression ratio. ठीक है, जैसा अभी हमने बताया कि MPEG-4 में क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा कंप्रेस होती है फाइल को in comparison to MPEG-2. And the third point is MPEG-2 requires much more bandwidth. Very important point is that कि हम जब MPEG-2 में जो हमारी कंप्रेशन फाइल होती है उसका फाइल साइज बहुत ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से हमें क्या होगा, बैंडविड्थ की रिक्वायरमेंट ज़्यादा पड़ती है किसमें, MPEG-2 में। और अगर फाइल साइज छोटा होगा इन, इन MPEG-4 तो हमारा बैंडविड्थ क्या होगा, बहुत ही कम जो है यूज होगा। तो MPEG-2 requires much more bandwidth for online streaming in comparison to MPEG-4, right. The next point is MPEG-4 is more versatile encoding format compared to MPEG-2. जो MPEG-4 होता है वो बहुत ही ज़्यादा वर्सेटाइल इनकोडिंग फॉर्मेट देता है in comparison to MPEG-2 में। MPEG-2 is the encoding method for DVDs. ये क्या होता है, DVDs के लिए इनकोडिंग मेथड होता है, while MPEG-4 is for portable devices and online uses के लिए होता है। The last one is MPEG-2 and MPEG-4 are popular formats in different, uh, domains and is depends upon your specific demand. और MPEG-2 और MPEG-4 ये दोनों ही बहुत ही पॉपुलर जो है फॉर्मेट्स हैं और ये जो है डिफरेंट डिफरेंट, uh, uh, यूजेस के लिए या फिर जो भी आपका स्पेसिफिक डिमांड्स हैं वीडियो एनकोडिंग में, उसके लिए हम पर्टिकुलरली अपने अकॉर्डिंग इसको यूज कर सकते हैं। तो ये बेसिक डिफरेंसेस है आपके जो MPEG-2 और MPEG-4 का। अब कुछ और भी चीज़ें हैं MPEG-2 और MPEG-4 का, उसको भी थोड़ा बहुत जान लेते हैं। तो MPEG-2 और MPEG-4 में जो फाइल एक्सटेंशंस होते हैं वो कैसे होते हैं। जो फाइल का एक्सटेंशन जो होता है जैसे dot M P G, dot M P E G, dot M two V, dot M P two, dot M P three, ये इसके जो है फाइल एक्सटेंशन है। और इसके MPEG-4 में dot M P four, dot M four A, dot M four B, M four R, M four B, इस तरीके का जो है इसका फाइल एक्सटेंशन होता है। और इसका जो फाइल साइज होता है MPEG-2 में, file size can stores in D V Ds, जो, आ, जो फाइल्स हैं वो जो है डी वी डीज़ में स्टोर की जा सकती हैं and is not applicable for portable devices. ये पोर्टेबल डिवाइसेस के लिए अप्लीकेबल नहीं होती हैं, ये सिर्फ आपका डी वी डीज़ में स्टोर किया जा सकता है जो भी फाइल्स हैं। और दूसरा इसमें है MPEG-4 में क्या है, it can download downloaded videos online. हम, हम क्या कर सकते हैं MPEG-4 में जो वीडियोज़ हैं वो डाउनलोड कर सकते हैं, किस मोड में, हाई कंप्रेशन रेशियो के मोड में। और इसमें MPEG-2 में क्या होता है, files are larger in size, जो फाइल्स होती हैं वो बहुत बड़ी होती हैं, but have better good quality, means उसकी जो, अ, क्वालिटी है वीडियो क्वालिटी की वो ज़्यादा अच्छी होती है, तो फाइल जो है ये बड़ी होती है। और MPEG-4 में क्या है, files are smaller in size, ये डिफरेंस हो गया। Last one is bit rate and bandwidth. Bit rate और बैंडविड्थ की अगर हम बात करें तो इसमें क्या होता है, MPEG-2 में high bit rate approx ten M B P S होता है, और इसका जो है, ब-, MPEG-4 में क्या है, it is having low bit rate transmission in range of few K B P S to, uh, few M B P S, इसमें होता है। और दूसरा जो है इसमें it requires high bandwidth due to larger file size, और ये बैंडविड्थ ज़्यादा लेता है, क्यों, किस लिए, क्योंकि इसका जो फाइल साइज़ है वो ज़्यादा होता है। और ये जो है लेस बैंडविड्थ इसके लिए ज़रूरत होती है MPEG-4 के लिए, क्योंकि इसका जो फाइल साइज़ है वो कम होता है। तो कुल मिलाकर के हमने ये MPEG-2 और MPEG-4 में जो बेसिक डिफरेंसेस हैं, क्या होता है, ये सारी चीज़ें हमने देखा, और मुझे ये लगता है कि आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से ये समझ में आया होगा। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, और इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, और नेक्स्ट वीडियोज़ के साथ फिर मैं हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।